तो हेलो फ्रेंड, बहुत बहुत स्वागत है आपका हमारे चैनल Raceva academy. तो गाइस, इस वीडियो में हम आपसे इस दो क्वेश्चन का जिक्र करेंगे और मे भी आपको आता होगा तो अच्छी बात है, नहीं आता हो तो आप सीख के जाइए, क्योंकि हो सकता है आपके एग्जाम में ये सारी चीज़ें आ जाए। मैं देखो यार खोज खोज के न्यूमेरिकल करा रहा हूँ, ऐसा नहीं है। मैंने पिछले विगत दिनों में बहुत से न्यूमेरिकल कराए हैं, बहुत से क्वेश्चन कराए हैं। अगर आप करके जाते हो तो हंड्रेड परसेंट मैं कह सकता हूँ आपको फ़ायदा मिलना श्योर है, ठीक है। तो ये इसकी गारंटी है। चलो क्वेश्चन को स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन पहला ये कह रहा है कि एक दोष युक्त तापमापी, मतलब ऐसा एक तापमापी है दोष युक्त है, चिन्ह लग गलत लग गए उसमें, चिन्ह हमने मतलब वो गलत लगा दिया, चिन्ह सही नहीं है। इसमें जीरो डिग्री सेल्सियस के स्थान पर माइनस पाँच डिग्री सेल्सियस तथा पचास डिग्री सेल्सियस के स्थान पे संतावन दशमलव पाँच डिग्री सेल्सियस पढ़ा जाता है। यह शुद्ध जल का क्वथनांक पड़ेगा, समझना, शुद्ध जल का। अब देखो इसमें कुछ मत करो, एक फार्मूला याद रखो, मतलब पचास डिग्री सेल्सियस के स्थान पर इतना पढ़ा जा रहा है, पढ़ना तो चाहिए था हमें पचास डिग्री सेल्सियस, मतलब वास्तविक क्या है, सी की वैल्यू वास्तविक में पचास डिग्री सेल्सियस है वास्तविक वाला, लेकिन पढ़ा कितना जा रहा है संतावन दशमलव कितना पाँच डिग्री सेल्सियस। तो इसको मान लो टी। देखो एक फार्मूला होता है, अगर ये ये वैल्यू जो पचास जिसके स्थान पे जिसके स्थान पे मतलब सी के स्थान पे इतना स्थान में संतावन दशमलव पाँच पढ़ा जा रहा है, तो एक फार्मूला याद रखना, सी बटा फाइव बराबर क्या तुम्हारा फ़ारेनहाइट में आ जाओ, एफ माइनस बत्तीस बटा नौ के माइनस दो सौ तिहत्तर बटा, तुम चाहो तो सौ भी लिख सकते हो, कोई दिक्कत नहीं, तुम चाहो तो यहाँ सौ भी लिख सकते हो। अब यहाँ देखो तुम एक सौ अस्सी, यहाँ सौ, इसके बराबर एक फार्मूला मैं बता रहा हूँ, याद रखना, सिंपल सा फार्मूला है टी, ये टी जो मापा गया किसी के स्थान पे माइनस टी वन बटा T two minus T one, ये फार्मूला याद रखोगे जिंदगी भर चुटकियों में कर ले जाओ। देखो अगर ये ताप जो मापा गया है जिसके स्थान पे वह सेल्सियस में दिया है तो इसको और इसको लेके सॉल्व करना, बराबर बराबर लगा। देखो अगर फ़ारेनहाइट में दिया है तो इसको लेके इसको सॉल्व करना, अगर केल्विन में दिया है तो इन दोनों को लेके सॉल्व। तो ये तो सेल्सियस में दिया है तो हम लेंगे किस में, हम इन दोनों में लेंगे, ठीक है। सी अपान हंड्रेड बराबर T minus T one upon T two minus T one, समझ रहे हो ना। अब देख तुम कहोगे सर टी तो बता दिया आपने जो गलत टेम्परेचर था, हाँ गलत टेम्परेचर टी था। टी वन क्या है, तो टी वन भैया हिमांक है, टी वन हिमांक है, जबकि टी टू क्वथनांक है। क्वथनांक ही तो पूछा है इसमें, जबकि टी टू क्वथनांक है, क्वथनांक ही तुमसे पूछा है। अब देखो हिमांक क्या दे रखा है, समझो इस बात को, हिमांक कुछ दे रखा है समझो ना, हिमांक जीरो डिग्री सेल्सियस होना चाहिए, लेकिन हो कितना है माइनस पाँच डिग्री सेल्सियस, रख दो टी वन बराबर माइनस पाँच डिग्री सेल्सियस, टी टू हमें ज्ञात करना, वैल्यू पुट करो इसमें, लाओ वैल्यू पुट कर दो, सी की जगह रखो पचास, पचास बटा सौ बराबर टी कितना है तुम्हारा संतावन दशमलव पाँच माइनस टी वन मतलब माइनस पाँच बटा में टी टू नहीं पता है तुम्हें, टी टू निकालना है, माइनस टी वन कितना है माइनस पाँच, इसी को सॉल्व करो, संतावन दशमलव पाँच ये माइनस माइनस प्लस हो जाएंगे तो बासठ दशमलव पाँच आ जाएगा बटा टी टू प्लस फाइव, जब पचास दूना सौ, एक बटा दो, और जब इसको सॉल्व कर लोगे तो टी टू बराबर कितना आ जाएगा बताओ जरा, चलो करके दिखाते हैं। Which implies that एक बटा दो बचेगा, बासठ दशमलव पाँच बटा टी टू प्लस फाइव, दो का गुणा इधर इसका इधर। अब देखो तुम सिंपल सी बात याद रखो, टी टू प्लस फाइव बराबर कितना होगा देख लो, छः दूना बारह, एक सौ बीस, एक सौ पच्चीस होगा, ये पाँच इधर जाएगा तो माइनस टी टू बराबर एक सौ पच्चीस माइनस पाँच, टी टू कितना होगा एक सौ बीस डिग्री सेल्सियस। मतलब जो क्वथनांक इसका होगा गलत वाला भी एक सौ बीस डिग्री सेल्सियस होगा। तो मैंने क्या किया साथियों, कुछ नहीं किया, समझना मैंने कुछ नहीं किया, सिंपल सा मैंने इसको पढ़ा। एक दोष युक्त तापमापी था, चिन्ह गलत लग गए थे, इसने जीरो डिग्री सेल्सियस के स्थान पे माइनस पाँच पढ़ लिया, बेचारा गलत लग गए, अब पचास के स्थान पे संतावन पढ़ लिया। अब देखते रहो, फार्मूला मैंने लिखा, ये फार्मूला ऐसा नहीं है, ये फ़ारेनहाइट में भी दे सकता है, मैं ऐसा नहीं कर रहा हूँ कि ये नहीं देगा, ये फ़ारेनहाइट में भी दे सकता है। ये फार्मूला लगाना, ये लगाना, सॉल्व करना आ जाएगा। समझ गए? इस प्रकार के क्वेश्चन जब आपके एग्जाम में आते हैं तो आपको अगर आता है तो ये आपको अच्छे मार्क्स देके जाते हैं, क्योंकि ये चुटकियों में हो जाते हैं, ये चुटकियों में हो जाते हैं साथियों। अब देखो आ जाओ, कह रहा वह ताप जिस पर केल्विन ताप का मान सेल्सियस ताप के मान का दुगुना है। समझना, सॉल्यूशन मैं कर रहा हूं, इस क्वेश्चन में देखना बहुत कंफ्यूजन होता है, कर नहीं पाओगे। ये फार्मूला मिलेगा भी नहीं, वेरी वेरी वी आई पी में डाल लो, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है भाई, ये लिख लो, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। इतना गजब का सूत्र है ना, मजा आ जाएगा, दिल तुम्हारा बाग बाग कर जाएगा, समझ गए ना, ठीक है। और सोचो अगर ये तुम्हारे आंसर में सेल्सियस पैमाना केल्विन में दे दे, जोड़ जोड़ देना दो सौ तिहत्तर केल्विन यानी परम ताप में दे दे, सुनो परम ताप में अगर दे दे तो परम ताप बराबर डिग्री सेल्सियस प्लस क्या दो सौ तिहत्तर, ये तुम्हारा आ जाएगा ऐसे आंसर, ठीक है। चलो इसको करते क्या, वह ताप जिस पे केल्विन ताप का मान सेल्सियस ताप के मान का दोगुना, मतलब सेल्सियस ताप के मान का दोगुना, माना माना सेल्सियस ताप क्या हो, यक्स डिग्री सेल्सियस है, तो प्रश्नानुसार क्या होगा, प्रश्नानुसार तुम्हारा प्रश्नानुसार देखो क्या हो जाएगा, केल्विन का मान, केल्विन ताप का मान दुगुना बोला है तो दो एक्स हो जाएगा, दो एक्स हो जाएगा ना, दो एक्स केल्विन। तो भाई देखो ये तुम्हारा इसके दोगुना है। अब देखो एक फार्मूला हम जानते हैं, सी बटा हंड्रेड बराबर एफ माइनस बत्तीस बटा एक सौ अस्सी बराबर केल्विन माइनस दो सौ तिहत्तर बटा सौ रोमन पैमाना जीरो अपान अस्सी, ये जानते हैं। जब हमने इसको सॉल्व कराया था तो इसको हमने ऐसे हम लोग को नॉर्मलाइज कर दिया था छोटे फॉर्म में, ठीक है, ऐसे के माइनस दो सौ तिहत्तर बटा पाँच are minus zero बटा चार, ऐसे किया था हम लोगों ने। तो भाई इसने बात सिद्ध करा है सेल्सियस पैमाना का और केल्विन पैमाना का। तो देखो सेल्सियस और केल्विन, तो इन दोनों को हम ले उठा लेंगे यहाँ से, उठाओ भैया लो, के माइनस दो सौ तिहत्तर बटा पाँच, ठीक है। अब हमने सी की वैल्यू जो लिया है एक्स डिग्री सेल्सियस, के की वैल्यू अकॉर्डिंग टू प्रश्नानुसार, according to the questions two x होगा, ये हटा दो टू एक्स केल्विन होगा तुम्हारा, रख दो भैया, आ जाओ। देखो which implies that क्या हो जाएगा, यक्स बटा पाँच बराबर के की वैल्यू क्या है, टू यक्स माइनस दो सौ तिहत्तर बटा कितना हो जाएगा पाँच। कुछ दिख रहा है, आंसर दिख रहा है तुम्हारे नज़रों के सामने, जिगर के पास आंसर दिख रहा है। देखो भैया सिंपल सा आंसर है यार, पाँच से पाँच मरमुरा जाएंगे, ऐसे नहीं समझ में आ रहा है। अच्छा ऐसे नहीं समझ में आया, रुको तो भी और भी तरीके हैं, ऐसा नहीं है, तरीके और भी है, तुम जैसे चाहो वैसे समझ सकते हो, ठीक है। चलो तो भाई देखो गुणा कर दो, नहीं समझ में आ रहा तो गुणा कर देना, मत काटना तुम, तुम्हारी मर्जी है, ठीक है, तुम्हारी मर्जी है, गुणा कर देना, ठीक है। तो तुम चाहो गुणा कर लेना, सॉल्व कर लेना, या चाहो काट देना, बात बराबर, काट दोगे तो आसान हो जाएगा। अब देखो क्या बचेगा, काटोगे तो x बराबर बचेगा टू एक्स माइनस दो सौ तिहत्तर। अब तुम कहोगे सर जी तो आ गया, लो भैया बीजगणितीय फार्मूला आ गया, क्या होगा, इसको इधर लाओ, इसको इधर ले जाओ, इधर ले जाओगे टू एक्स माइनस एक्स बराबर, ये माइनस है उधर जाएगा दो सौ तिहत्तर, इसको इधर मैं लिखता हूँ, तो टू एक्स में से जब एक्स घटाओगे तो एक्स बचेगा बराबर उसके क्या होगा दो सौ तिहत्तर। तो एक्स की वैल्यू दो सौ तिहत्तर आ गई। वही पूछा हुआ कौन सा ताप है जिस ताप पे केल्विन ताप का मान सेल्सियस ताप के मान का दो गुना होगा, तो वह दो सौ तिहत्तर डिग्री है जिसपे सेल्सियस ताप केल्विन ताप का मान सेल्सियस ताप के दो गुने के बराबर होगा। तो ये दोनों क्वेश्चन है एकदम स्टार प्रचारक समझना भैया, स्टार वाले क्वेश्चन है, ठीक है, स्टार वाले क्वेश्चन है। अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिएगा और नए हो तो चैनल पे सब्सक्राइब कर लेना। और सुनो, जो भी तुम्हें लाखों का पीडीएफ चाहिए ना, तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक है, व्हाट्सअप ग्रुप का लिंक है, टेलीग्राम ग्रुप का लिंक है, जाके ज्वाइन कर लो अभी के अभी। All the best guys, bye bye.